हेलो एब्रिवान तो कैसे हैं सारे 12th क्लास के बच्चे आई होप आप लोग अच्छे होंगे है ना मैं भी बहुत अच्छों अब मुझसे बहुत सारे बच्चों ने यह बाते कहीं कि मैम बाइलाजी के लिए और और सारे सब्जेक्ट के लिए एसस्ट के लिए 10th के भी 12th के बच्चे जो हैं वो यह कमेंट कर रहे हैं कि आप इंपोर्टेंट टॉपिक्स बता दो जो एक्जाम पॉइंट के हिसाब से अच्छे हैं तो इसी लिए क्योंकि मेरे पास इतनी सारी डिमांड आ रही थी तो अपने प्यारे से बच्चों की प्यारी सी बाते मानते हुए मै सब्चेक्स के और देखने के लिए और लेकिन मेरी जो बेडियो थी नॉलेज कि ना किसी काम की नहीं होती अगर आपको चीज तयार करें अगर आप वीडियो को देख रहे हो तो उसे एंड तक देखो ताकि आप लोग जो है वो IMPORTन पॉइंट को चीजों को समझसकों कि कि आपको नहीं समझ भी आएगा कि मैं क्या चीज़ें करना चाहती हूं कि आपको बताना चाहती हूं ठीक है तो प्लीज वीडियो को एंड तक देखेगा और कमेंट करके जरूर बता देना आपको वीडियो कैसी लगी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना लाइक कर लेना चलो हम सब्सक्राइब करते हैं आगे अपनी पढ़ाई जो स्टार्ट करते हैं अब हम बात कर लेते हैं प्रिंसिपल्स ओफ इन्हेरिटेंस यह बहुत बड़ा चैप्टर है बहुत ज्यादा इशूस में माइंड में क्रियेट करता है ना बहुत सारे बच्चों को दिक्कत होगी बहुत सारे लोगों को होती है तो अब मैंना आपको सिर्फ तीन चार टॉपिकी बताऊंगी इस वाले इसके लेकिन यह जो तयार करोगे ना ऐसे करना एकदम हिसाब से मतलब फिर कोई तुम्हें यह नहीं आता अगर यह तयार कर रहे हो तो पूरा आना चाहिए ठीक है एक सेग्रेशन हर साल पेपर में आ जाता है मूँ उठा के तो और आता तो इंडिपेंटर असौर्टमेंट भी है लेकिन इंपोर्टेंस उसकी जादा है तो इस बारी ना तुम डाय हाइबरेड क्रोश जरूर करके जाना क्योंकि वह तो कंटिनुसली हर साली पेपर में देखन एकृइं आफेशन करना ऑर बनाके जिस तरीके से देते हैं कि यलो लीफ है और उसमें पूनेट स्क्वाइर आपको एक कोई विडेंट भी बना रहनाना हो ठीक है साथ में ऐसा क्या ही है कि वह फाइफ मार्क्स कोश्चन में वह एकस्मेशन के लिए अब उसमें अगर आएगा तो मुझे ऐसा लगता है कि वह का ना तुम के स्टडी के हिसाब से तयार करना पैडिगरी चार्ट बहुत सारे बच्चे छोड़ करके चले जाते हैं समझ में याता कि क्यों छोड़ते हैं लेकिन हर साल बेसक छोड़ दो इस बार अगर आपको अच्छे मांक्स लाने हैं मैं सच बतारी हूं जो जो टॉपिक मे कहना बनता है ओके चलो टाटा बाई बाई सी यू अ